जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार जीएस फोकस फैमिली में। दोस्तों आज के सेशन में हम बात करेंगे सूक्ष्म दृष्टि के फर्स्ट पार्ट के ऊपर, जिसमें हम डिस्कस करेंगे राष्ट्रीय घटनाक्रम को, और इसको हम बहुत ही शीघ्रता से रिवाइज करेंगे क्योंकि एग्ज़ाम बहुत करीब है। देखिए यह सेशन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है दोस्तों, सेशन आपको देख के ही पता लग जाएगा। आप कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हैं, चाहे पीसीएस का एग्ज़ाम दे रहे हैं, बीपीएससी का एग्ज़ाम दे रहे हैं, राजस्थान पीसीएस का एग्ज़ाम दे रहे हैं, आरओ आरओ या फिर उत्तर प्रदेश का कोई सा भी एग्ज़ाम, तो हर एक एग्ज़ाम के लिए यह रामबाण सॉल्यूशन है। तो चलिए हम देखते हैं आज के इस महत्वपूर्ण सेशन को। राष्ट्रीय घटनाक्रम का पहला प्रश्न आपके सामने है, इसको ध्यान से पढ़ें। महाराष्ट्र सरकार ने किस हवाई अड्डे के पुनर्नामकरण को मंजूरी प्रदान की है? तो दोस्तों 23 सितंबर 2024 को पुणे हवाई अड्डे का पुनर्नामकरण की मंजूरी महाराष्ट्र सरकार ने प्रदान की है। इसका नया नाम क्या होगा? जगत गुरु संत तुकाराम महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा होगा। ठीक है, आपको याद रखना है। उसके बाद अगला टॉपिक क्या है? छठवें राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स 2023-24 में शीर्ष चार स्थान प्राप्तकर्ता कौन-कौन से राज्य या केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो आपको याद रखना है स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स में केरल टॉप पे है, दूसरे पे तमिलनाडु है, तीसरे पे जम्मू कश्मीर है और चौथे पे गुजरात है। किसमें दोस्तों? स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स में। उसके बाद केंद्र सरकार ने किस केंद्र शासित प्रदेश की राजधानी का पुनर्नामकरण करने का निर्णय लिया है? तो दोस्तों 13 सितंबर 2024 को केंद्र सरकार ने अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह का नाम बदलकर क्या करेगा? दोस्तों पहले इसका राजधानी का नाम पोर्ट ब्लेयर था, लेकिन अब इसका नाम होगा श्री विजयपुरम। ठीक है, अब तो आप याद रखेंगे पोर्ट ब्लेयर का अब नया नाम क्या होगा? श्री विजयपुरम। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे बनेगा। उसके बाद देखें दूसरा अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध मीडिया सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया? तो दोस्तों दूसरा अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध मीडिया सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित किया गया, 11 सितंबर को आयोजित किया गया है। उसके बाद किसने उत्तर प्रदेश में सैनिक स्कूल का उद्घाटन किया? तो दोस्तों 7 सितंबर 2024 को जगदीप धनखड़ जो वर्तमान उपराष्ट्रपति हैं, इन्होंने उत्तर प्रदेश में सैनिक स्कूल का उद्घाटन किया है। ठीक है, तो आप याद रखेंगे इसका उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? गोरखपुर में किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कहां पर जल संचय जन भागीदारी पहल की शुरुआत की है? तो दोस्तों जहां से ये बिलोंग करते हैं यानी कि गुजरात से। ठीक है, तो इन्होंने गुजरात के सूरत में 6 सितंबर 2024 को जल संचय जन भागीदारी पहल की शुरुआत करी है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से। और आपसे प्रश्न पूछा जाए कि जो जल संचय जन भागीदारी पहल है यह किस अभियान का हिस्सा है, तो आपको याद रखना है जल शक्ति अभियान कैच the rain. ठीक है, तो कैच the rain करके एक कॉन्सेप्ट आया था जल शक्ति अभियान के अंतर्गत, तो उसी के अंतर्गत ये चलाया जाएगा। ठीक है, उसके बाद राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहाँ पर विश्व शांति बौद्ध विहार का उद्घाटन किया है? तो दोस्तों ये प्रश्न तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, आप इसको याद रखेंगे, ठीक है। तो किन्होंने किया है दोस्तों? जो वर्तमान राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी हैं उन्होंने किया है विश्व शांति बौद्ध विहार का उद्घाटन। कहाँ पे किया है? उदगीर लातूर में, ठीक है, जो कि महाराष्ट्र का एक डिस्ट्रिक्ट है। कहाँ पे? उदगीर लातूर में। कब? 4 सितंबर 2024 को, ठीक है। उसके बाद एक बहुत ही महत्वपूर्ण उत्तर प्रदेश से संबंधित करेंट अफेयर का क्वेश्चन आपसे बनता है। उत्तर प्रदेश सरकार ने किस विश्वविद्यालय के मुख्य भवन में वैदिक थ्री डी संग्रहालय बनाने को मंजूरी दी है? तो दोस्तों किस विश्वविद्यालय में? तो ये है संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय जो कि वाराणसी में स्थित है, ठीक है। तो आपने याद रखना है। देखिए आप ध्यान से पूरा रिवाइज करेंगे तो आपको एग्जाम में फ़ायदा मिलेगा, अगर आप इधर उधर भटकेंगे तो जाहिर सी बात है नुकसान होगा, ठीक है। अत्याधुनिक संग्रहालय किसको समर्पित होगा? तो दोस्तों भारतीय ज्योतिष, खगोल विज्ञान और वैदिक साहित्य को, ये तीन मुख्य मुद्दे हैं, ठीक है, जिसमें वैदिक थ्री डी संग्रहालय में इनको देखा जाएगा, ठीक है, भारतीय ज्योतिष, खगोल विज्ञान और वैदिक साहित्य को, ठीक है। उसके बाद देखें प्रोजेक्ट नमन की शुरुआत किसने की है? तो दोस्तों आप याद रखेंगे भारतीय थल सेना ने प्रोजेक्ट नमन की शुरुआत की है कब? 30 अगस्त 2024 को। अब इसके अंतर्गत कौन से मुख्य कार्य हैं, वो क्या किया जाएगा इसके अंतर्गत, वो हम देख लेते हैं। इसके तहत किसको सहायता एवं सेवाएं प्रदान की जाएंगी, अगर ऐसा प्रश्न बने तो जो रक्षा पेंशन भोगी हैं, भूतपूर्व सैनिकों और उनके परिवारजनों को इससे लाभ प्राप्त होगा, इससे उनको सेवाएं या सहायता मिलेगी, ठीक है। प्रोजेक्ट नमन किस प्रणाली के कार्यान्वयन पर केंद्रित है? तो दोस्तों स्पर्श, ठीक है। अब स्पर्श का फुल फॉर्म आपसे पूछा जा सकता है, सिस्टम फॉर पेंशन एडमिनिस्ट्रेशन रक्षा डिजिटल पेंशन प्रणाली पे, ठीक है। तो आप याद रखेंगे सिस्टम फॉर पेंशन एडमिनिस्ट्रेशन रक्षा, ठीक है, और डिजिटल पेंशन प्रणाली है, ये अलग से आप याद रखेंगे, ठीक है। उसके बाद उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल द्वारा डिजिटल मीडिया संबंधित किस नीति को मंजूरी प्रदान की गई है? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश डिजिटल मीडिया नीति 2024 को, ठीक है। उत्तर प्रदेश राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों Rajesh Verma ji. Most important question आपसे पूछा जाएगा। बिहार खेल विश्वविद्यालय एवं राज्य खेल अकादमी का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो दोस्तों अगस्त में राजगीर नालंदा में, ठीक है। तो बिहार खेल विश्वविद्यालय एवं राज्य खेल अकादमी का उद्घाटन राजगीर नालंदा में किया गया है। केंद्र सरकार ने केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में कितने नए जिले का गठन करने की घोषणा की है? तो दोस्तों पांच नए जिले अब लद्दाख में बनेंगे और ये प्रश्न तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ये आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। इन पांच जिलों का नाम आपको याद रखना है, जास्कर, द्रास, शाम, नुब्रा और चांगथांग, ठीक है। तो आप इन पांचों का नाम याद रख सकते हैं। कैसे? देखिए एक तो जास्कर पर्वत श्रेणी है, ठीक है। अब द्रास और शाम को आपको रटना पड़ेगा, नुब्रा एक नदी है और चांगथांग क्या है दोस्तों, एक पास है। तो आप इस तरह से तीन तो आपको पहले से याद था, लेकिन द्रास और शाम आपको याद रखना है, ठीक है।
चलिए अब हम देखते हैं अगला, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय और किस अकादमी ने नेपाली भाषा और संस्कृत भाषा के अध्ययन के लिए समझौता किया है? तो दोस्तों ये है नेपाल अकादमी ने। कब? अगस्त 2024 में। पीएम मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस योजना को मंजूरी दी है? तो दोस्तों प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी 2.0, ठीक है। तो पीएम मोदी जी ने, पीएम मोदी जी की अध्यक्षता में क्या हुआ है? जो प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी 2.0 है इसको मंजूरी मिली है, ठीक है। अब इस आवास योजना के अंतर्गत, ठीक है, अब आपसे एक प्रश्न बनेगा, जो प्रधानमंत्री आवास योजना है ये जो शहरी प्रकरण है ये कब शुरू हुई थी? तो दोस्तों जून 2015 में, ठीक है। तो प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी कब शुरू हुई थी? जून 2015 में। राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष सुश्री रेखा शर्मा ने किसका उद्घाटन किया है? तो दोस्तों याद रखेंगे डिजिटल शक्ति केंद्र का, ठीक है। तो डिजिटल शक्ति केंद्र का उद्घाटन किसने किया है? तो सुश्री रेखा शर्मा जी ने, जो कि वर्तमान राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष हैं, ठीक है। उसके बाद अगला देखें, डिजिटल शक्ति केंद्र का उद्देश्य क्या है? तो दोस्तों महिलाओं के खिलाफ साइबर अपराधों के बारे में लोगों को जागरूक करना, ठीक है। चलिए देखते हैं, डिजिटल शक्ति केंद्र का उद्देश्य हमने देख लिया, महिलाओं के खिलाफ जो साइबर अपराध होते हैं उसके बारे में लोगों को जागरूक करना। आपदा जोखिम प्रबंधन के लिए बीमा समाधान को कार्यान्वित करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो दोस्तों ये है नागालैंड, ठीक है। तो आपदा जोखिम प्रबंधन के लिए बीमा समाधान को कार्यान्वित करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? नागालैंड, ठीक है। देश में तीन नए आपराधिक कानूनों के सुचारू कार्यान्वयन को सुनिश्चित करने हेतु कौन से चार ऐप शुरू किए गए हैं? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बन रहा है आपसे कि देश में तीन नए आपराधिक कानूनों को, ठीक है, उनके सुचारू कार्यान्वयन को सुनिश्चित करने हेतु जो ऐप लॉन्च किए गए हैं वो कौन कौन से हैं? तो ई साक्ष्य है, न्याय सेतु है, न्याय श्रुति है और ई समन है, ठीक है। और उत्तर प्रदेश में दोस्तों नेत्र 2.0 स्टार्ट किया गया, आपको पता होगा, ठीक है। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर से लेकर पश्चिम बंगाल तक 519 किलोमीटर लंबा कौन सा एक्सप्रेसवे बनाया जाएगा? तो दोस्तों गोरखपुर सिलीगुड़ी एक्सप्रेसवे, ठीक है, याद रखेंगे इसका नाम गोरखपुर सिलीगुड़ी एक्सप्रेसवे बनाया जाएगा। कहाँ से? गोरखपुर से लेकर पश्चिम बंगाल तक, ठीक है, 519 किलोमीटर का। यहाँ पे देखें यह जो गोरखपुर सिलीगुड़ी एक्सप्रेसवे है किन तीन राज्यों को कनेक्ट करेगा? तो ये उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल को कनेक्ट करने वाला है। किसको किसको? उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल। अगला टॉपिक क्या है दोस्तों? भारत की पहली भूतापीय विद्युत परियोजना का निर्माण कहाँ प्रारंभ किया गया? तो दोस्तों पूगा घाटी लद्दाख में, आपको याद रखना है। अब भूतापीय विद्युत परियोजना होती क्या है दोस्तों? जो धरती के अंदर की गर्मी है उसका प्रयोग करके बिजली का उत्पादन करना, ठीक है, उसको बोलते हैं भूतापीय विद्युत परियोजना।
केरल के वायनाड को भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन द्वारा यानी इसरो द्वारा वर्ष 2023 में तैयार किए गए भारत के भूस्खलन एटलस में कौन सा स्थान दिया है? तो दोस्तों तेरहवां स्थान है केरल के वायनाड का, किसमें? भारत के भूस्खलन एटलस में। पहले पे कौन है? रुद्रप्रयाग है। और रुद्रप्रयाग दोस्तों आपको कहाँ पे देखने को मिलता है? ये आपको उत्तराखंड में देखने को मिलता है, अलकनंदा नदी पर जब मंदाकिनी आकर मिलती है वहाँ पे रुद्रप्रयाग है, ठीक है, उसी को मेल को ही हम बोलते हैं रुद्रप्रयाग। राष्ट्रीय हिंदी विज्ञान सम्मेलन 2024 कहाँ पर आयोजित किया गया? तो दोस्तों 30 और 31 जुलाई को भोपाल में, ठीक है। तो मध्य प्रदेश के भोपाल में राष्ट्रीय हिंदी विज्ञान सम्मेलन 2024 का आयोजन किया गया है, ठीक है। उसके बाद वर्ष 2024 में इसका मुख्य विषय क्या है? तो दोस्तों अमृत काल में राष्ट्रीय वैज्ञानिक चेतना का उन्नयन, ठीक है। ये राष्ट्रीय हिंदी विज्ञान सम्मेलन 2024 का क्या है? थीम है, विषय है। उसके बाद राष्ट्रीय भवन के दरबार हॉल और अशोक हॉल का नाम बदलकर क्या किया गया? इसका नाम बदलकर दोस्तों गणतंत्र मंडप और अशोक मंडप किया गया है। आइए बात करते हैं अगले टॉपिक पे। गणतंत्र मंडप और अशोक मंडप, ये तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, यह आपको देखने को मिलेगा कि राष्ट्रीय भवन के दरबार का हाल जो था उसको क्या कर दिया गया, तो दोस्तों उसको गणतंत्र मंडप बना दिया गया। अशोक हॉल का नाम बदलकर अशोक मंडप कर दिया गया। भारत के पाँचवें सामुदायिक रेडियो स्टेशन का शुभारंभ कहाँ पर किया गया है? तो दोस्तों यहाँ पे जुलाई 2024 में आइजोल मिजोरम सही जवाब होगा, ठीक है। तो भारत के पाँचवें, ठीक है, सामुदायिक रेडियो स्टेशन का शुभारंभ आइजोल मिजोरम में किया गया है। सिंकुला सुरंग परियोजना के निर्माण कार्य का शुभारंभ कहाँ पर किया गया है? तो दोस्तों लद्दाख में, आपको याद रखना है, ठीक है। सिंकुला सुरंग, अभी इसकी महत्ता क्या है? अगर यह सुरंग जब बनकर तैयार होगी दोस्तों तो ये 15,800 फीट की ऊंचाई गेन करेगी, ठीक है, यानी 15,800 फीट ऊंचाई पर यह सुरंग बन रही है। क्या नाम है? सिंकुला सुरंग परियोजना। अब इसमें क्या होगा दोस्तों, इस सुरंग की लंबाई 4.1 किलोमीटर है और सबसे प्रमुख बात दोस्तों, निर्माण कार्य इसका जब संपन्न होगा तो ये दुनिया की सबसे ऊंची सुरंग होगी, ठीक है। तो इसका नाम क्या होगा? सिंकुला सुरंग। इसलिए यह आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण टॉपिक हो जाता है, ठीक है। देखिए यहाँ तक अगर आप सेशन में बने हुए हैं तो यानी कि आपको इंटरेस्ट है, और मैं आपसे चाहूँगा अगर आपका इंटरेस्ट है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, जीएस फोकस फैमिली का पार्ट बनिएगा। अगर आपको पढ़ाने में इंटरेस्ट है तो आप हमसे संपर्क कीजिए, हमारे साथ आगे बढ़िए, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले टॉपिक पे। यूपी सरकार ने वृक्षारोपण जन अभियान 2024 के तहत किस पहल की घोषणा की है? तो दोस्तों मित्रवन, ठीक है। तो यूपी सरकार ने वृक्षारोपण जन अभियान 2024 के तहत जिस पहल की स्टार्टिंग करी है, ठीक है, प्रारंभ किया है, वो है मित्रवन। चलिए बात करते हैं अगले टॉपिक पे।
भारत का पहला Chadwick House navigating audit heritage संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? तो दोस्तों ये है शिमला, हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। तो आप चैडविक हाउस शिमला हिमाचल प्रदेश याद रखेंगे। चलिए मैं आपको याद दिला, याद करा देता हूँ। देखिए जब अंग्रेज आए थे ना तो उनसे गर्मी बर्दाश्त नहीं होती थी, तो ये शिमला में चले गए थे, तो वहाँ पे उन्होंने चैडविक हाउस बनवा दिया और Chadwick House navigating audit heritage संग्रहालय को का उद्घाटन कर दिया गया, ठीक है। तो आप याद रखेंगे, ठीक है, मतलब जैसे भी आपको याद रहे आपको बस याद रखना है। संसद भवन परिसर में लोकसभा सचिवालय द्वारा किसका विकास किया गया है, जहां प्रतिष्ठित भारतीय नेताओं एवं स्वतंत्रता सेनानियों की प्रतिमाएं स्थापित हैं? तो दोस्तों प्रेरणा स्थल, ठीक है। तो संसद भवन परिसर में लोकसभा सचिवालय द्वारा प्रेरणा स्थल का क्या किया गया है दोस्तों, विकास किया गया है, जहां पर प्रतिष्ठित भारतीय नेताओं एवं स्वतंत्रता सेनानियों की प्रतिमाएं यहां पे स्थापित की गई हैं। केंद्र सरकार द्वारा डाकघर अधिनियम 2023 के प्रावधानों को कब लागू किया गया? तो दोस्तों 18 जून 2024 को, ठीक है। तो जो भी डाकघर अधिनियम 2023 के प्रावधान हैं वो लागू हुए कब? 18 जून 2024 को। किसके द्वारा लागू किया गया? केंद्र सरकार द्वारा। उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल द्वारा उत्तर प्रदेश राज्य विश्वविद्यालय मुरादाबाद का पुनर्नामकरण किए जाने को मंजूरी प्रदान की गई है। इस विश्वविद्यालय का अब नया नाम क्या होगा? तो दोस्तों अगर हम बात करें कहाँ का, मुरादाबाद का, ठीक है, कौन सा विश्वविद्यालय का पुनः नाम जो होगा वो होगा गुरु जम्भेश्वर राज्य विश्वविद्यालय मुरादाबाद, ठीक है। तो 11 जून 2024 को इसको मंजूरी मिली है, ठीक है। तो आप पुनः इसको देख लें, विश्वविद्यालय कहाँ का है? मुरादाबाद का, और इसका क्या नाम होगा? गुरु जम्भेश्वर राज्य विश्वविद्यालय मुरादाबाद। 18वीं लोकसभा का प्रोटेम स्पीकर किसे बनाया गया था? तो दोस्तों भर्तृहरि महताब जी को कब बनाया गया? जून 2024 में। चलिए बात करते हैं अन्य टॉपिक के ऊपर। किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने उल्लास नवभारत साक्षरता कार्यक्रम के तहत पूर्ण कार्यात्मक साक्षरता हासिल की है? तो दोस्तों ये है लद्दाख, ठीक है। तो लद्दाख ने उल्लास नवभारत साक्षरता कार्यक्रम के तहत पूर्ण कार्यात्मक साक्षरता हासिल की है, जून 2024 का न्यूज है। उत्तर प्रदेश में पर्यावरण सुरक्षा को मद्देनजर रखते हुए बायोप्लास्टिक पार्क का कहां पर निर्माण किया जाएगा? तो दोस्तों कुंभी गांव लखीमपुर खीरी में, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है लखीमपुर खीरी, तो यहीं पे उत्तर प्रदेश में पर्यावरण सुरक्षा के मद्देनजर बायोप्लास्टिक पार्क का निर्माण किया जाएगा कुंभी गांव लखीमपुर खीरी में, ठीक है, याद रखेंगे आप। चलिए अब हम देख लेते हैं राइट साइड के करंट अफेयर।
चलिए जस्ट वेट, इसको थोड़ा सा ऊपर करते हैं। विश्व का पहला ओम आकार का मंदिर कहाँ पर निर्मित किया गया है? तो दोस्तों राजस्थान में, ठीक है, राजस्थान के पाली में। वर्ष 2024 में किस सत्याग्रह के 100 वर्ष पूरे हुए हैं? तो वायकॉम सत्याग्रह। देखिए ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि हर एक सत्याग्रह पे ध्यान नहीं जाता है आपका, ठीक है, तो आप याद रखेंगे वायकॉम सत्याग्रह 2024 में इसका 100 वर्ष पूरा हो चुका है, ठीक है। 18वीं लोकसभा की 543 सीटों पर कितनी महिलाएं चुनी गई हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 74 महिलाएं, केवल तेरह दशमलव छः तीन प्रतिशत की भागीदारी है, जबकि यह होना चाहिए 30% की भागीदारी, ठीक है। बरेठा सौर ऊर्जा परियोजना जो 630 मेगावाट कैपेसिटी का है, तो इसकी आधारशिला कहाँ पर रखी गई है? बरेठा सौर ऊर्जा परियोजना का जो आधारशिला है छतरपुर मध्य प्रदेश में रखा गया है 10 मार्च 2024 को। भारत की पहली बैटरी ऊर्जा भंडारण गीगा फैक्ट्री कहाँ पर स्थापित करने की घोषणा की गई है? तो दोस्तों जम्मू और कश्मीर में, ठीक है। क्या नाम है दोस्तों? गीगा फैक्ट्री किसके लिए है ये? बैटरी ऊर्जा भंडारण के लिए, ठीक है। और कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में। किस राज्य की पुलिस ने digital platform Trinetra app 2.0 launch किया है? तो दोस्तों हमने बात किया था, उत्तर प्रदेश सरकार ने त्रिनेत्र ऐप 2.0 लॉन्च किया है। किसके लिए दोस्तों? आपराधिक जो होते हैं ना, आपराधिक मामले, उनको मतलब ट्रैक करने के लिए, ठीक है। भारत की पहली पानी के नीचे चलने वाली जो मेट्रो रेल सेवा है, इसका उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो दोस्तों कोलकाता में अब पानी के नीचे मेट्रो चलेगी, ठीक है। 5 करोड़ आयुष्मान कार्ड जारी करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो दोस्तों वो है उत्तर प्रदेश, ठीक है। रक्षा प्रौद्योगिकी में नवाचारों को प्रोत्साहन देने हेतु किस योजना को शुरू किया गया है? तो दोस्तों आदित्य योजना का शुरुआत हुआ है रक्षा प्रौद्योगिकी में नवाचार को प्रोत्साहन देने हेतु, ठीक है, 4 मार्च 2024 को। उसके बाद पहले राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? तो दोस्तों 4 मार्च 2024 को बिहार में पहले राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया गया है। किस राज्य की सरकार ने ग्रीन हाइड्रोजन नीति 2024 को मंजूरी प्रदान की है? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने किसको ग्रीन हाइड्रोजन, ठीक है, जो पॉलिसी है उसको मंजूरी प्रदान की है। 18वां भारत डिजिटल शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहां पर किया गया? तो दोस्तों 27 से 28 फरवरी 2024 में मुंबई में इसका आयोजन किया गया है, ठीक है। तो 18वां भारत डिजिटल शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन मुंबई में आयोजित किया गया है 27 से 28 फरवरी को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के किस जिले में एम्स का उद्घाटन किया है? तो दोस्तों रायबरेली में, ठीक है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एम्स का उद्घाटन कहाँ पर किया है? उत्तर प्रदेश में रायबरेली में। उसके बाद अन्य टॉपिक को देखते हैं।
विश्व की पहली विक्रमादित्य वैदिक घड़ी का जो स्थापना हुआ है कहाँ पर किया गया है इसका? तो दोस्तों उज्जैन मध्य प्रदेश में। और उज्जैन में विक्रमादित्य एक समय में बहुत ही ज़्यादा अच्छा न्याय करने वाले राजा प्रसिद्ध थे, ठीक है। देश के सबसे लंबे केबल आधारित पुल सुदर्शन सेतु का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया है। तो कहाँ पर किया गया है? तो दोस्तों गुजरात में। क्या नाम है? सुदर्शन सेतु, ठीक है। 25 फरवरी 2024 का न्यूज है। किन के द्वारा किया गया सुदर्शन सेतु का उद्घाटन? तो दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, ठीक है। उसके बाद नवें रायसीना डायलॉग 2024 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो दोस्तों नई दिल्ली में, और ये नई दिल्ली में ही किया जाता है, ठीक है, क्योंकि रायसीना नाम का लोकेशन कहाँ पे है? नई दिल्ली में है, ठीक है। एक समय जैसे प्राचीन समय काल की बात करें तो दोस्तों कहीं ना कहीं रायसीना जो है वो अरावली पर्वत श्रेणी के ही हिस्से में आता था, लेकिन अभी आज फ्लैटर्ड एरिया हो चुका है। उसके बाद देखें नवें रायसीना डायलॉग का विषय क्या है, थीम क्या है? तो दोस्तों चतुरंग, ठीक है। अब चतुरंग में कौन-कौन से रंग हैं? संघर्ष, प्रतियोगिता, सहयोग और निर्माण, ठीक है। संघर्ष किस में होता है दोस्तों? प्रतियोगिता में। और सहयोग किस में किया जाता है? किसी निर्माण कार्य में, ठीक है। तो चतुरंग जो डायलॉग है, ठीक है, जो विषय है, ये किसका है? रायसीना डायलॉग का। शिक्षा मंत्रालय ने एक राष्ट्र एक छात्र आईडी के उद्देश्य को, मतलब ये कौन सी पहल शुरू करी है, ठीक है, तो किस उद्देश्य के साथ पहल शुरू की है, ये प्रश्न है। तो शिक्षा मंत्रालय ने अपार, ठीक है, अब अपार नाम का जो पहल है, अब इसका उद्देश्य क्या है और इसका फुल फॉर्म क्या है, इसको हम जान लें। इसका फुल फॉर्म है automated permanent academic account registry. Most important question आपसे बनेगा, आपको याद रखना है, automated permanent academic account registry. देश के पहले कौशल भारत केंद्र स्किल इंडिया सेंटर का उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो दोस्तों संबलपुर उड़ीसा में किया गया है, ठीक है। देश के पहले कौशल भारत केंद्र का उद्घाटन कब किया गया है? 20 फरवरी 2024 को। स्टेम विज्ञान, प्रौद्योगिकी, इंजीनियरिंग, गणित और चिकित्सा, ठीक है, तो science, technology, engineering, mathematics and medicine, ठीक है, में भारतीय महिलाओं और लड़कियों का जो प्रतिनिधित्व करने हेतु कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया? तो दोस्तों पोर्टल का नाम है स्वाति, ठीक है। 11 फरवरी 2024 का ये न्यूज है। उसके बाद लोकपाल के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों 10 मार्च 2024 को अजय मा-, जो अजय माणिक राव खानविलकर जी हैं, इनको लोकपाल के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है, ठीक है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश में किस मंदिर का शिलान्यास किया है? तो दोस्तों नाम है उसका श्री कल्कि धाम मंदिर, जो आपको संभल जिले में देखने को मिल जाता है, ठीक है।
किसे असम का राज्य फल घोषित किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, काजी नीमू को दोस्तों असम राज्य का राज्य फल घोषित किया गया है 13 फरवरी 2024 को, काजी नीमू। पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस के दो जो थीम हैं, ट्विन थीम्स हैं, वो क्या थे? तो दोस्तों विकसित भारत और भारत लोकतंत्र की मातृका, ठीक है। उसके बाद पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह पर भारत के मुख्य अतिथि कौन थे? तो दोस्तों इमानुएल मैक्रॉन, ठीक है, जो कि फ्रांस के एक राष्ट्रपति हैं, ठीक है। पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड के लिए सर्वश्रेष्ठ झांकी का अवार्ड किस पैनल के मूल्यांकन, ठीक है, जजों के पैनल के मूल्यांकन के आधार पर किस राज्य की झांकी को दिया गया? तो दोस्तों अगर हम बात करें पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस के परेड का जो झांकी निकला था उसमें उड़ीसा को फर्स्ट रैंक मिला है। किसके लिए मिला है दोस्तों? विकसित भारत और महिला सशक्तिकरण थीम पर इन्होंने झांकी तैयार की थी, इसके लिए इनको मिला है, ठीक है। देखिए हमारे राष्ट्रीय घटनाक्रम के मुद्दे खत्म होने वाले हैं, लेकिन अभी कुछ हैं, ठीक है। उसके बाद देखें राज्य स्टार्टअप रैंकिंग 2022 में एक करोड़ से अधिक जनसंख्या वाले राज्यों, ठीक है, में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शनकर्ता कौन रहा है? तो दोस्तों राज्य स्टार्टअप रैंकिंग में गुजरात टॉप पे रहा है, कर्नाटक सेकेंड पे, केरल तीसरे पे और तमिलनाडु चौथे पे रहा है। तो दोस्तों आपको पता ही है गुजरात में लोग ज़्यादातर किस में, स्टार्टअप वगैरह में विश्वास रखते हैं, है ना। तो गुजरात टॉप किया है, दूसरे पे कर्नाटक है, केरल तीसरे पे है और तमिलनाडु चौथे पे। किसमें? स्टेट स्टार्टअप्स रैंकिंग 2022 में। श्रेणी ए राज्यों की नेतृत्वकर्ता किन्हें घोषित किया गया? वो कौन-कौन है? आंध्र प्रदेश है, असम है, मध्य प्रदेश है, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड है, ठीक है। वाइब्रेंट गुजरात वैश्विक शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कब किया गया? तो दोस्तों इसका आयोजन 10 से 12 जनवरी 2024 को किया गया। 12 जनवरी को एक विशेष दिवस के रूप में मनाते हैं, आप बताइएगा, ठीक है। तो वाइब्रेंट गुजरात का ये कौन सा संस्करण था? तो दोस्तों यह 10वां संस्करण था। आपसे प्रश्न पूछा जाएगा।
अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगती है, पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे ज़रूर जुड़ें। Thank you very much.